हेलो दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वालें तामिल सिनिमा के बैंतरीन एक्टर कार्थी की स्टार दोजाथ 23 की धमाकेदार पेन इंडिया फिल्म जापान के बारे में फाइनली फिल्म का एक धमाकेदार ट्रेलर आउट हो चुक है जो की ओडियांस को काफी जादा पसंद आ रहा है जियों दोस्तो तामिल के साथ साथ बाकी सभी बासाओं में इस फिल्म के ट्रेलर को काफी जादा पसंद किया जा रहा है आप सभी की जानकाई के लिए बता दे कि इस फिल्म को 9 नौमबर पर दिवाली के मौके पर तामिल के साथ साथ बाकी सभी बासाओं में रिलिस किया जाएगा और जैसे कि आप से भी जानते हैं कि सूपर इस्टार सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 भी इसी दिन रिलिस होने वाली है और इन दोनों फिल्मों में बॉक्स आफिस पर करी टकर होने वाली है क्योंकि फिल्म जापान का कंटेंट भी कापी धमाकेदार होने वाला है और जैसे इस फिल्म के ट्रेलर में एक्षन दिखाय जारा अंदाजा लगाय जारा है कि ये फिल्म भी कापी दमदार होने वाली है और फिल्म में एक्षन के साथ सांत रोमेंस भी होने वाला है फिल्म के लीड ओल में सुपर इस्टार कार्थी के साथ साथ एक्टेस अनु एनुमल भी नजर आने वाली है डारेक्टर राजू मुरुगन ने इस फिल्म को अपने डारेक्शन दिया अगर बात करें फिल्म के बजट के बारे में तो फिल्म का बजट है लगबग 40-50 प्रोल लेकिन जिसके हिसाफ से जिस तरीके से फिल्म की कापी की गई फिल्म कापी दमदार होने वाली है तो आप सभी फिल्म जापान को देखने के लिए कितने एक्साइटेड आप सभी को क्या लखते कि फिल्म दिवाली के मौके पर बॉक्स आफिस पर सारे बड़े रिकार्ड तोड़ देगी और एक ब्लोगवेस्टर फिल्म मन जाई कि आप तभी कि राह में कमेंट करके जो बताईए अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जो करें